इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Sefox T 1500 mg injection is an antibiotic medicine used to treat bacterial infections in your body. यह फेफड़ों के इन्फेक्शंस में असरदार है, यानी कि जैसे निमोनिया, कान, गले, नाक के साइनस, मूत्र मार्ग, त्वचा, मुलायम ऊतक, हड्डियां और जोड़। इसका इस्तेमाल सर्जरी के दौरान संक्रमण को रोकने में भी किया जाता है। Sefox T 1500 mg injection is given as a drip, यानी कि इंट्रावीनस इन्फ्यूजन, और as an injection directly into a vein or a muscle under the supervision of a healthcare professional. आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक का निर्णय लेगा। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इस दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। दवा बहुत जल्द बंद करने से इन्फेक्शन वापस हो सकते हैं या बिगड़ सकते हैं। इस दवा के सबसे आम साइड इफ़ेक्ट में रैश, उल्टी, डायरिया यानी कि दस्त, लीवर एंजाइम में बढ़ जाना और मिचली आना शामिल हैं। कुछ लोगों को इंजेक्शन लगाने की जगह पर लालपन या दर्द हो सकता है। ये साइड इफ़ेक्ट आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक से एलर्जी है और अगर आपको अपनी किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि उन पर इस दवा का असर पड़ सकता है या वे इस पर असर डाल सकती हैं। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।